देखो अभी अपने क्या करने वाले हैं, Final Accounts में देखो एडजस्टमेंट का ना कोई लिमिट नहीं है, कितना भी एडजस्टमेंट बन सकता है। बट हम क्या किया आप लोग के लिए थर्टी टॉप Adjustments, ठीक है, जो जिनका Final Accounts में एग्जाम्स में आने का सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी होता है, उन सारे के सारे एडजस्टमेंट को एक जगह पे कंपाइल कर दिए। इनका कहां क्या एडजस्टमेंट होता है ये सारा एक जगह पे कंपाइल कर दिए, ठीक है। अभी अपने क्या करेंगे, फटाफट ये तीस का तीस एडजस्टमेंट को डिस्कस करेंगे। और जब हम एडजस्टमेंट को डिस्कस करेगा तो हम खाली ये नहीं बोलेगा कि इधर जाता है और ये उधर जाता है, उसके पीछे का आपको जस्ट एक ब्रीफ रैशनल भी बता देगा। इसका फायदा क्या होगा, आपको चालीस पचास क्वेश्चन वापस से देखने का जरूरत नहीं है। चालीस पचास क्वेश्चन को कंपाइल कर दिया तीस पैंतीस Adjustments में। तीस तो हम यहाँ पे आपको चार्ट में लिख के दिया है, इसके अलावा एक दो और एडजस्टमेंट होगा जो हम आपको साथ साथ बताएगा, वो आप लोग लिख लेना, वो इस चार्ट में नहीं है। और क्लास खत्म होगा तो ये चार्ट आपके संग हम शेयर कर देगा, ठीक है। स्टार्ट करें अपने, चलिए आप सब, सब, सब आप आराम से। इसके बाद अगर आपके पास कोई और एडजस्टमेंट होगा जो आपको लग रहा है कि आप इसमें हम कवर नहीं किया तो आप बोलना, उसको हम समझा देगा। चलो खैर स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहला एकदम बेसिक सा एडजस्टमेंट है क्लोजिंग स्टॉक का। अच्छा दो बात हम आप लोगों को बताते हैं, प्लीज ध्यान से सुनना मेरा बात। एक चीज ध्यान से समझना, अगर कोई भी आइटम आपको ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है, कोई भी आइटम अगर ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है तो वो केवल एक ही जगह पर जाएगा, ये तो सबको मालूम है। अगर कोई भी आइटम आपको ट्रायल बैलेंस में दिया हुआ है तो या तो वो आपके ट्रेडिंग में जाएगा, या तो वो आपके पीएल में जाएगा, या तो वो आपके बैलेंस शीट में जाएगा। ट्रायल बैलेंस के बाहर जो भी आइटम होगा उसको हम लोग एडजस्टमेंट बोलते हैं और उसको हम लोग एटलीस्ट दो जगह पर प्लॉट करते हैं, मिनिमम उसका दो इफेक्ट आते हैं, ठीक है। अब सबसे पहला वाला एडजस्टमेंट ये ऑलमोस्ट सबको क्लियर होता है क्लोजिंग स्टॉक के बारे में, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक पे हमको दो चीज बोलना है, प्लीज मेरा बात ध्यान से सुनना। क्लोजिंग स्टॉक नॉर्मली आपको ट्रायल बैलेंस के बाहर में मिलेगा। क्लोजिंग स्टॉक में सबसे पहला एक कॉमन आपको एडजस्टमेंट मिलता है, आपको क्वेश्चन के एंड में लिखा हुआ रहेगा closing stock is rupees one lakh, और ये कहां जाता है सबको मालूम है, एक जाता है आपके ट्रेडिंग में और एक जाता है आपके बैलेंस शीट में, ये तो सबको मालूम है। ट्रेडिंग के क्रेडिट साइड में आप इसको रिकॉर्ड करते हैं और बैलेंस शीट के असेट साइड में, ये तो बेसिक सा बात हो गया। अब क्लोजिंग स्टॉक में क्या-क्या स्पेशल इफेक्ट आपको देखने मिल सकते हैं। सबसे पहला एक आपको क्लोजिंग स्टॉक में एडजस्टमेंट मिलता है कॉस्ट और नेट रियलाइजेबल वैल्यू का। नेट रियलाइजेबल वैल्यू का और एक नाम होता है मार्केट वैल्यू। सपोज आपको क्वेश्चन में एडजस्टमेंट में लिख के दिया है क्लोजिंग स्टॉक का कॉस्ट है एक लाख और उसका मार्केट वैल्यू है अस्सी हजार। अब क्लोजिंग स्टॉक जाएगा कहां पे? ट्रेडिंग और बैलेंस शीट में। कौन सा अमाउंट? जो भी दोनों का लोअर होगा। Closing stock is valued at cost और market price whichever is lower. जो भी दोनों का लोअर अमाउंट होगा उसी को आप ट्रेडिंग और बैलेंस शीट दोनों में लिखेगा, जो हायर अमाउंट होगा इसको आप इग्नोर कर देगा।
क्या मेरा बात क्लियर है? अब इसके पीछे का रैशनल है कंजर्वेटिज्म, प्रूडेंस, कि अगर आपको पता है कि आपका स्टॉक अस्सी हजार में ही बिकेगा तो आप उसको एक लाख पे वैल्यू क्यों कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़े वाला। अच्छा, क्लोजिंग स्टॉक को लेके एक और छोटा सा एडजस्टमेंट है, बताते हैं, प्लीज मेरा बात ध्यान से सुनना। क्लोजिंग स्टॉक में कई बार आपको देखने मिलता है एडजस्ट, एक आइटम है एडजस्टेड परचेज, याद है क्या आप लोगों को? और एक आइटम आपको इसी में देखने मिलता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड। इन दोनों आइटम को हम एक बार के लिए पेंडिंग रखा है, बट इसको अपने डिस्कस जरूर करेंगे। पहला क्लोजिंग स्टॉक का एडजस्टमेंट, अपने आते हैं सेकेंड एडजस्टमेंट में। सेकेंड बड़ा सिंपल सा है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। अब आप मेरे को बात बताओ, अगर हम आपको बोला एडजस्टमेंट में लिख के दिया है रेंट आउटस्टैंडिंग रुपीज टू थाउजेंड, कहां लिखेंगे अपने इसको? एक तो हम लोग इसको रेस्पेक्टिव एक्सपेंस में ऐड कर देते हैं। रेंट आउटस्टैंडिंग का सिंपल मतलब है कि आपका खर्चा हो चुका है बट अभी तक आपने उसको पे नहीं किया है, क्योंकि खर्चा हो चुका है तो ये रेस्पेक्टिव अकाउंट में जाएगा। अगर डायरेक्ट एक्सपेंस हुआ तो ट्रेडिंग में, और अगर इनडायरेक्ट एक्सपेंस हुआ तो पीएल में। फॉर एग्जांपल रेंट इनडायरेक्ट है तो पीएल में जाएगा। अगर आपको यहां पे हम रेंट की जगह बोलते हैं वेजेस आउटस्टैंडिंग, वेजेस आपका डायरेक्ट एक्सपेंस है तो वो आपके ट्रेडिंग में जाएगा। जब आप ट्रेडिंग अकाउंट बनाएगा, सपोज आपका यहां पे लिखा हुआ रहेगा वेजेस, वेजेस में सिंपली आप ऐड करके लिख देगा आउटस्टैंडिंग वेजेस और आउटर कॉलम में अमाउंट को शिफ्ट कर देगा। और यही आउटस्टैंडिंग कंपोनेंट और कहां जाएगा आपके बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में। क्या मेरा बात यहां तक क्लियर है? इसको रिपीट करना है क्या? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बड़ा सिंपल सा एडजस्टमेंट है। आउटस्टैंडिंग का मतलब खर्चा हो चुका है बट आपने अभी तक उसको पे नहीं किया है, क्योंकि खर्चा हो गया तो या तो आप उसको कहां लिखेगा, ट्रेडिंग में कब लिखेगा, अगर डायरेक्ट एक्सपेंस है तो, और अगर इनडायरेक्ट है तो पीएल में। कैसे लिखते हैं, उस आइटम में ऐड कर देते हैं। वेजेस आउटस्टैंडिंग होगा तो वेजेस में ऐड कर देगा, सैलरी आउटस्टैंडिंग हुआ तो सैलरी में ऐड कर देगा, रेंट आउटस्टैंडिंग हुआ तो रेंट में ऐड कर देगा। यहां तक क्लियर है? और क्योंकि आपने उसको पे नहीं किया, हम लोग इसको बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में भी रिकॉर्ड करेंगे। यहां तक का डिस्कशन क्लियर है? अब इसमें एक दो स्पेशल इफेक्ट हम आपको समझाते हैं, सुनना बड़े ध्यान से। आपको दिया हुआ है ट्रायल बैलेंस, और ट्रायल बैलेंस में आपको दिया हुआ है रेंट डेबिट साइड में इलेवन थाउजेंड, डन। आपको एडजस्टमेंट में बोला rent for one month is outstanding, एक महीने का रेंट देना बाकी है, तो कितने महीने का दिया हुआ है? रेंट हमेशा ग्यारह बारह महीने का होता है। अगर एक महीने का रेंट आउटस्टैंडिंग है मतलब आपने ग्यारह महीने का रेंट भर दिया है। ग्यारह महीने का रेंट कितना है? ग्यारह हजार, तो एक महीने का रेंट एक हजार, एक हजार क्या है आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। आप जब पीएल बनाएगा तो पीएल में सबसे पहले क्या लिखेगा, टू रेंट कितना अमाउंट ग्यारह, उसमें ऐड कितना करेगा हजार रुपया, टोटल खर्चा कितना दिखा बारह। क्लियर है मेरा बात? और यही हजार रुपया क्या है आपका लाइबिलिटी, तो ये आपके बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में जाएगा, क्या बोल के, आउटस्टैंडिंग रेंट बोल के। क्या मेरा बात यहां तक क्लियर है? रिपीट करना है वन और टू में कुछ?
ठीक है। चलिए number three, prepaid expense. Prepaid expense क्या हो गया? आपने एडवांस में खर्चा पे कर दिया, कोई खर्चे को आपने एडवांस में भर दिया, ठीक है। अब इसका सिंपल ट्रीटमेंट क्या होता है, क्योंकि आप इसका खर्चा को पे कर चुके हैं, आप इसको सबसे पहले एक्सपेंस से माइनस करेगा और कहां पर दिखाएगा? बैलेंस शीट के असेट में। क्या मेरा बात क्लियर है? रिस्पेक्टिव खर्चे से माइनस करो और उसको अपने बैलेंस शीट के असेट में दिखाओ, ठीक है। इसको हम लिख कर दिया है, इसमें हम एक एग्जांपल और बताते हैं। प्रीपेड एक्सपेंस अगर डायरेक्ट हुआ तो डायरेक्ट से माइनस कर दो, इनडायरेक्ट हुआ तो इनडायरेक्ट से माइनस कर दो, क्योंकि एडवांस में पे कर दिया वो आपका असेट बनेगा और बैलेंस शीट में चला जाएगा। यहां तक क्लियर है? अब इस पे एक एडजस्टमेंट है जो ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट बहुत स्कूल्स में आपको एनुअल एग्जाम में देखने मिल सकते हैं। सुनना मेरा बात, सपोज आपको ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है और ट्रायल बैलेंस में आपको लिख कर दिया इंश्योरेंस, इंश्योरेंस का अमाउंट सपोज है पंद्रह हजार रुपया, ठीक है। ये आपका ईयर एंड कब हो रहा है? सपोज थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री को, इसको वापस रखिए, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री को आपका ईयर एंड हो रहा है, ये क्लियर है? ब्रैकेट में आपको लिख कर दिया insurance is annual and is paid up to thirtieth of June two thousand twenty three. Clear question? Insurance कितना आपने पे कर रखा है? पंद्रह हजार। इंश्योरेंस कैसा है? एनुअल। एनुअल मतलब एक साल का, और कब तक पे कर रखा है? तीस जून तक का। अब इसको समझते कैसे, अब हम जस्ट ब्रीफ कर देते हैं। आपका ईयर एंड कब हो रहा है? थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी थ्री को। इंश्योरेंस कब तक दिया हुआ है? तीस जून तेईस। कितना महीने का एक्स्ट्रा दिया हुआ है? अप्रैल मई जून, तीन महीने का एक्स्ट्रा दिया हुआ है। ये जो पंद्रह हजार ये कितने महीने का है? बारह। कैसे बारह? एनुअल बोला है, एनुअल मतलब एक साल का है। तो पंद्रह हजार जो आपका इंश्योरेंस है, क्योंकि वो बारह महीने का है, तो क्या एक महीने का इंश्योरेंस आ जाएगा? कितना आता है पंद्रह हजार बाई बारह? पंद्रह हजार बाई बारह, बारह सौ पचास क्या है एक महीने का, तो तीन महीने का कितना बना? बारह सौ पचास इंटू थ्री, लॉजिकल कितना आता है? बारह सौ पचास इंटू थ्री, थ्री सेवन फाइव जीरो। ये क्या हो गया? प्रीपेड। आकांक्षा ध्यान दो, क्लियर है? थ्री सेवन फाइव जीरो। अब इसको दिखाएंगे कैसे अपने? सपोज ये आप बना रहे अपना पीएल, पीएल बनाया, पीएल के डेबिट में आप क्या लिखा? टू इंश्योरेंस कितना लिख के रखा है? पंद्रह हजार। इसमें से माइनस करेगा लेस प्रीपेड थ्री सेवन फाइव जीरो, और थ्री सेवन फाइव जीरो को कहां दिखाएगा अपने? बैलेंस शीट के असेट साइड में। क्या मेरा बात एकदम क्लियर है? आगे बढ़ सकते हैं? श्योर? चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन नॉर्मली कहा जाता है पीएल के डेबिट साइड में, क्योंकि खर्चा है, और आप डेप्रीसिएशन को बैलेंस शीट में असेट से माइनस करके दिखाते हैं, ये तो सबको पता है। अब हम इसमें एक स्पेशल आपको एडजस्टमेंट बताते हैं जो एग्जाम में नॉर्मली पूछा जाता है। क्या क्या डेप्रीसिएशन को लेके पूछ सकते हैं। सबसे पहला आपको बोला, अ, ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है आपको, ट्रायल बैलेंस में आपको एक असेट दिया हुआ है, suppose for example your furniture, furniture का वैल्यू आपको लिखकर दे दिया एक लाख रुपए, और क्वेश्चन में आपको बोला कि डेप्रीसिएशन का रेट कितना है, ten percent per annum. Simple. तो डेप्रीसिएशन का अमाउंट कितना निकलेगा, दस हजार। इसको आप कहां दिखाएगा, एक तो पीएल के डेबिट में और एक बैलेंस शीट से असेट से माइनस करके दिखाएगा। लॉजिकल। अब सेकंड इसमें स्पेशल इफेक्ट, सपोज पर आपको बोला कि furniture is purchased on first of October 2022, एक अक्टूबर को खरीदा है और ईयर एंड कब हो रहा है, थर्टी फर्स्ट मार्च 23। तो कितना महीना यूज किया, छह महीना, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, छह महीना। तो कितने महीने का डेप्रिसिएशन आएगा, छह महीने का। मतलब एक लाख का असेट टेन परसेंट का depreciation into six by twelve. Logical. Depreciation का अमाउंट निकला पांच, कैसे दिखाएगा इसको, पीएल के डेबिट में और बैलेंस शीट से असेट से माइनस करके। लॉजिकल, ठीक है, ये क्लियर है सबको। अब इसमें एक और स्टेप हम आगे बढ़ा रहे हैं। सपोज क्वेश्चन में पर एनम नहीं दिया हुआ है,
दस हजार ही होगा।
अगर पर एनम वर्ड नहीं दिया हुआ है, सुनना बड़े ध्यान से, अगर पर एनम वर्ड नहीं दिया हुआ है, इस बात से फर्क नहीं पड़ता है कि आपने एसेट को कब खरीदा है, डेप्रीसिएशन कितना लगेगा, पूरा दस परसेंट। अगर अक्टूबर को लिया है, यूज कितना महीना किया, छह महीना, बट इससे फर्क नहीं पड़ता है, फ्लैट रेट टेन परसेंट। क्या मेरा बात समझ में है? मतलब लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, अगर पर एनम दिया हुआ तो आप टाइम फैक्टर को कंसिडर करेगा, बट अगर क्वेश्चन में आपको पर एनम नहीं दिया हुआ होगा तो आप टाइम फैक्टर को कंसिडर नहीं करेगा। असेट कभी भी खरीदा हो, फ्लैट रेट लगा दो दस परसेंट या व्हाटएवर जो भी आपको रेट दिया हुआ होगा। यहां तक क्लियर है? श्योर। इसमें एक और स्पेशल इफेक्ट हम डालते हैं। अच्छा देखो नेक्स्ट एक और आपको एडजस्टमेंट इसमें बताते हैं। आपको यहां पर फर्नीचर कितना दिख रहा है, एक लाख रुपए। इसको आप लोग अपने कॉपी में वर्किंग करके मेरे को बता सकते हैं। अगर हम आपको इसमें बोले फर्नीचर एक लाख दिया हुआ है, इसमें बोला पर एनम भी दिया हुआ है क्वेश्चन में, बोला है दी अबव फर्नीचर, केवल आप लोग कैलकुलेशन करके बताना मेरे को, the above furniture includes a furniture costing rupees forty thousand purchased on first of October 2022। Year end कौन सा है, 23। तो आपको मेरे को डेप्रिसिएशन का अमाउंट निकाल के बताना है। ये डेटा फर्नीचर का, एक बार सबको ट्राई करने देना, कोई आंसर प्लीज प्रॉम्प्ट ना करे, एक बार एक बार सबको ट्राई करने देना, दो मिनट। अगर आपका आ गया तो ठीक है, वेरी गुड, बट एक बार सबको ट्राई करने देना।
पर एनम नहीं दिया हुआ हो और दिया हो डब्ल्यू डी पी मेथड से, तब फिर क्या दस हजार ही तभी भी।
फ्लैट फ्लैट
और ऐसे
आप करो, हम और दो तीन एडजस्टमेंट बताएगा डेप्रिसिएशन पे, बट इसको सॉल्व करके बताओ।
आठ
इसका बेसिकली मतलब क्या हुआ, आपके पास ईयर एंड में, अरे बातचीत नहीं, ईयर एंड में फर्नीचर कितना है? एक लाख। ईयर एंड में फर्नीचर एक लाख, उसमें से चालीस हजार कब खरीदा? अक्टूबर को। तो आपके पास ईयर के स्टार्टिंग में कितने का फर्नीचर था? ये क्लियर है सबको? ईयर के एंड में अगर एक लाख है, अक्टूबर को अगर चालीस का खरीदा तो पहले से कितने का है? साठ हजार। साठ हजार को कितना टाइम के लिए यूज किया? पूरा साल। तो प्लीज बातचीत एकदम नहीं, लास्ट टाइम बोल रहे हैं। साठ हजार पे दस परसेंट पूरे साल का, और चालीस को कब खरीदा? चालीस हजार को खरीदा अक्टूबर में, तो चालीस हजार का ten percent into six by twelve. ये समझ में सबको कि रिपीट करे वापस। अगर कभी भी आपको बोलेगा कि कोई भी असेट को ईयर के मिड में खरीदा है तो आप क्या निकालेगा? ईयर के स्टार्टिंग में कितना था। अगर मेरे पास ईयर के एंड में एक लाख का फर्नीचर है, मिड में खरीदे चालीस हजार का, तो पहले से कितना होगा? साठ हजार। कृतिका क्लियर है? साठ को कितना टाइम के लिए यूज किया? एक साल, और चालीस को छह महीना। यहां तक कोई दिक्कत नहीं है? श्योर? आगे बढ़े। चलिए अब हम आपको एक स्टेप और आगे डेप्रिसिएशन पे पूछते हैं। सपोज आपको ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है, ठीक है, ट्रायल बैलेंस में आपके पास आइटम है फर्नीचर, जिसके ब्रैकेट में लिख के दिया हुआ है कॉस्ट एक लाख रुपया। सुना बड़े ध्यान से, बहुत इंटरेस्टिंग एडजस्टमेंट है। और यहां पर आपको लिख के दिया हुआ है अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। अक्यूमुलेटेड का और एक नाम अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन या फिर प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन। ये आपको अमाउंट दिया हुआ है बीस हजार रुपया। क्लियर? आपको एडजस्टमेंट में लिख के दिया है depreciation is charged at the rate ten percent per annum on WDV method. हम दो मिनट वेट कर रहे हैं, कोई प्रॉम्प्ट नहीं करेगा, प्लीज सोचना कि इसका आप क्या करेगा, और अगर आपके पास आंसर आए तो फिर अपने बाद में डिस्कस करेंगे, बट प्लीज सबको ही सोचना एक बार। मेरे को पूरा ट्रीटमेंट चाहिए कि पीएल में क्या करेंगे, बैलेंस शीट में क्या करेंगे। ट्रायल में फर्नीचर दिया हुआ है एक लाख का, अक्यूमुलेटेड बीस हजार का, डेप्रिसिएशन लग रहा है टेन परसेंट डब्ल्यूडीवी मेथड पे। Final Accounts में क्या ट्रीटमेंट करेंगे? आगे आंसर, किसी के पास कोई आंसर है? सोच लिया सब कोई कि सोच रहे? सोच रहे, सोच लिया? अरे सोचो, फोन वोन मत छेड़ो, फोन में थोड़ी ना आंसर आएगा।
टेन परसेंट लग रहा है डब्ल्यूडीवी पे, तो इस साल का डेप्रिसिएशन कितना आएगा? आठ हजार। ये सबको समझ में आ रहा है? क्योंकि एक लाख का तो कॉस्ट था, उसमें से बीस हजार का डेप्रिसिएशन माइनस करेगा तो क्या बचेगा? एक लाख क्या है आपका कॉस्ट, उसमें से माइनस हुआ डेप्रिसिएशन, क्या बचा असेट का? बुक वैल्यू। और बुक वैल्यू पे कितना डेप्रिसिएशन? आठ हजार। लॉजिकल, कोई दिक्कत का बात नहीं आता। अब आप मेरे को बताओ कि जब आप इसको पीएल में प्लॉट करेगा तो पीएल में क्या लिखेगा?
पहले पीएल का डेबिट में आठ हज़ार डेप्रिसिएशन में चला जाएगा
पीएल के डेबिट में बोल रहे हैं टू डेप्रिसिएशन जाएगा आठ हजार। सब लोग सहमति रखता है इस बात से, एकदम करेक्ट बोला है, आठ हजार रुपया पीएल के डेबिट में जाएगा,
और दूसरा प्रोविजन में ऐड हो जाएगा।
एकदम परफेक्ट। पीएल के डेबिट में आठ हजार जाएगा, ये क्लियर है। क्यों आठ हजार जाएगा? इस साल का डेप्रिसिएशन तो आठ हजार ही है, लॉजिकल। अच्छा, जब आप बैलेंस शीट बनाएगा, ये इंटरेस्टिंग है, बैलेंस शीट में आप असेट कितने का लिखेगा? एक लाख का, उससे माइनस क्या करेगा? अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन कितना? अट्ठाईस हजार। वेरी गुड, अट्ठाईस हजार। क्यों? पहले का बीस जमा किया हुआ था, आठ और जमा हो गया, टोटल हो गया अट्ठाईस। मेक सेंस? क्लियर है कि वापस रिपीट करें? बट फिर भी वापस बोल रहे हैं, बस सुन लेना जिन लोग शायद मिस कर दिया। हम बोल रहे हैं अगर आपको क्वेश्चन में डेप्रिसिएशन के साथ अक्यूमुलेटेड का भी बैलेंस दे दे तो डेप्रिसिएशन कैसे निकलता है? असेट का कॉस्ट माइनस अक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन। इससे क्या मिला आपको? बुक वैल्यू, और बुक वैल्यू के ऊपर डेप्रिसिएशन आप निकाल दिया। जो डेप्रिसिएशन निकला वो आपका इस साल का खर्चा है। और बैलेंस शीट में आप कैसे दिखाएगा? असेट का वैल्यू लो, उस पर पहले कितना लगा था डेप्रिसिएशन? बीस, अभी कितना लगा? आठ, दोनों को ऐड किया अट्ठाईस, माइनस करके फिगर को बाहर में लिख दिया। क्या मेरा बात क्लियर है आप लोग को? श्योर? ठीक है, डेप्रिसिएशन क्लियर है सबको? अच्छा, एक क्वेश्चन और है, बोल रहे हैं इससे तो मेरे असेट का वैल्यू कम हो गया। डेप्रिसिएशन से तो असेट का वैल्यू कम होता ही है। आज भी फर्नीचर असेट मेरे बुक्स में कितने में है? एक लाख में। उसको माइनस करने से क्या असेट एक लाख से कम हो गया? ये हम बताया था आप लोगों को डेप्रिसिएशन पे। आज भी असेट मेरे बुक्स में कितने पे है? हम तो माइनस किया है। Accounts में कोई भी आइटम का वैल्यू कम और ज्यादा कैसे होता है? उसको डेबिट और क्रेडिट करने से, ऐड और लेस करने से उसका वैल्यू कम नहीं होता है। वो केवल बैलेंस शीट में प्रेजेंटेशन पर्पस के लिए आप उसको माइनस करके दिखा रहे हैं। मेरा बात समझ में आ रहा है हम क्या बोल रहे हैं? क्लियर, लॉजिकल? मतलब लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, आपको एक चीज पक्का क्लियर हो गया होगा कि डेप्रिसिएशन को हम लोग Final Accounts में कैसे ट्रीट करते हैं। एक तो जो उसका डेप्रिसिएशन कंपोनेंट है वो जाएगा पीएल में, और जितना डेप्रिसिएशन आएगा उसको आप असेट से माइनस करके दिखाएगा बैलेंस शीट में। क्या मेरा बात क्लियर है?
Depreciation is an expense, is an expense. जो चीज रेकरिंग होता है वो एक्सपेंस है, जो कभी कभी हो वो लॉस है। ठीक है, आगे बढ़े। नेक्स्ट नंबर फाइव, ये भी आपने बहुत बार एडजस्टमेंट किया है क्लास में, इनकम अक्रूड। हाँ बोलो,
वो जो आप एसेट हुए थे वो एसेट कुछ भी हो सकता है, कैश
कोई भी, कोई भी एसेट, एनी एसेट, कैश नहीं, कैश थोड़ा ना डिप्रिशिएट होता है, फर्नीचर, इक्विपमेंट, ये सारा चीज, fixed asset, fixed tangible asset. ठीक है, अच्छा नेक्स्ट फाइव वाला एडजस्टमेंट पढ़ना, तो डेप्री एमोर्टाइजेशन होगा, एक ही बात है। हम अभी डेप्रीसिएशन बता रहे, राइट ऑफ नहीं बता रहे।
दूसरा हो गया।
हाँ तो दो अलग अलग टर्म है ना, उसके लिए आएगा, सब आएगा उस पर। अभी डेप्रीसिएशन समझा क्या? डेप्रीसिएशन किसका होता है? केवल फिक्स टैंजिबल एसेट्स का, टैंजिबल एसेट का, बिल्डिंग, मशीन, इक्विपमेंट, प्लांट, इन सब चीजों का। डेप्रीसिएशन में कुछ पूछना है आप लोग को और आगे बढ़ सकते हैं हम? आइए, अक्रूड इनकम। अक्रूड इनकम का मतलब क्या हो गया? कमाई हो चुका है पर मिला नहीं है। फॉर एग्जाम्पल हम इसमें एक ले सकते हैं, सपोज फॉर एग्जाम्पल मान लो मेरे को दिया हुआ है कमीशन, कहां दिया हुआ है? एडिशनल इंफॉर्मेशन में। बोल रहा है दो हजार रुपए का कमीशन अक्रूड है। अक्रूड मतलब इनकम हो गया पर मिला नहीं है, तो इनकम हो गया तो कहां जाएगा? पीएल के क्रेडिट में। और क्योंकि मिला नहीं है तो बैलेंस शीट में कहां जाएगा? बैलेंस शीट के एसेट साइड में। लॉजिकल मेक सेंस? कुछ पूछना है आप लोगों को? नहीं, पक्का क्लियर है? अच्छा, अगर सपोज आपको ट्रायल बैलेंस में कमीशन पांच हजार दिया हुआ है, अभी क्या करेगा? पहले आप पहले इनकम में क्या लिखेगा? बाई कमीशन पांच हजार, और जो दो हजार अक्रूड है उसको ऐड कर देगा, ऐड अक्रूड कमीशन दो हजार, टोटल इनकम सात, और बैलेंस शीट में कितना जाएगा? दो हजार। लॉजिकल सेंस? आगे बढ़े, कुछ पूछना है? नहीं? चलिए नेक्स्ट सिक्स। जनरली उतना अपने को सम्स में देखने नहीं मिलता है। अनअर्न्ड इनकम, अनअर्न्ड इनकम को साधारण भाषा में हम लोग एडवांस इनकम भी बोल सकते हैं। सुनेगा प्लीज मेरा बात ध्यान से। अनअर्न्ड इनकम मतलब पैसा मिल चुका है बट अभी तक वो हमारा इनकम नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अभी मान लो फॉर एग्जाम्पल फेब चल रहा है, फेब में अगर आप मेरे को मार्च का फीस दे देगा तो मेरे लिए क्या है? अनअर्न्ड इनकम, क्योंकि मार्च अभी तक आया नहीं है, मेरा इनकम जनरेट हुआ नहीं है, बट मेरे को पैसा पहले से मिल गया। साधारण भाषा में इसको क्या बोल सकते हैं? Advance income. लॉजिकल? ये मेरे लिए एडवांस इनकम है, लेकिन आपके लिए क्या है? प्रीपेड। आपका प्रीपेड एक्सपेंस और मेरा अनअर्न्ड इनकम। लॉजिकल? अब इसको हम बताते हैं कैसे करना है, एक एग्जांपल लेके बता देते हैं। सपोज फॉर एग्जांपल आपको ट्रायल बैलेंस में लिखकर दिया है कमीशन दस हजार, लॉजिकल, और ये कहां दिया हुआ है? क्रेडिट साइड में दिया हुआ है, मतलब इनकम है, ठीक है। अब जब आप अपना पीएल बनाएगा तो पीएल के क्रेडिट साइड में आप पक्का लिखेगा बाइक कमीशन दस हजार रुपया। एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया हुआ है Unearned commission is rupees two thousand. Unearned मिल चुका है क्या? हाँ मिल गया, बट अब तक इनकम नहीं है मेरा। इनकम नहीं है तो क्या करो, इनकम से माइनस कर दो। अनअर्न्ड कमीशन बोल के कितना, दो हजार, तो एक्चुअल इनकम कितना है आठ हजार। इनकम पहले से मिल गया, असेट की लाइबिलिटी, लाइबिलिटी लॉजिकल, इसका मालूम है आप लोगों को। तो जब आप इसको बैलेंस शीट बनाएगा तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में लिख देगा। क्या मेरा बात क्लियर है? श्योर? कुछ पूछना है तक? ठीक है, क्लियर, आगे बढ़ सकते हैं। जो लोग ऑनलाइन करें कुछ पूछना है आप लोगों को भी? क्या जी?
चार्ट में
अच्छा ये उल्टा लिखा हुआ है क्या? Accrued income, sorry accrued income आपका जाएगा असेट में, ये सॉरी हाँ करेक्ट, ये जाएगा आपका लाइबिलिटी में, करेक्ट। आगे बढ़े, श्योर, कुछ पूछना है आप लोगों को? चलिए नेक्स्ट दो topic, interest on capital, interest on loan, इसको हम डिटेल में समझा देते हैं आप लोग को। सपोज आपको ट्रायल बैलेंस में कैपिटल दिया हुआ है दो लाख रुपए का, ठीक है, और आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में लिख के दिया है interest on capital will be provided at the rate ten percent per annum. Interest on capital कौन किसको दे रहा है?
कंपनी बिजनेस
बिजनेस प्रोप्राइटर को दे रहा है, ओनर को दे रहा है, ठीक है। तो ये जो इंटरेस्ट है ये बिजनेस का खर्चा है, और खर्चा है तो कहां जाएगा? पीएल के डेबिट में आप लिख देगा। दो लाख रुपए पे दस परसेंट, बीस हजार का इंटरेस्ट बनेगा जिसको आप डेबिट में लिख देगा। ये देना भी तो है अपने को, तो लाइबिलिटी है, और लाइबिलिटी है तो आप क्या करेगा, इसको अपने कैपिटल के अंदर में ऐड कर देगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बोल के। क्लियर है कि वापस बोले एक बार? इंटरेस्ट ऑन कैपिटल बिजनेस का एक्सपेंस है और लाइबिलिटी है। एक्सपेंस है तो कहां गया? पीएल के डेबिट में, और लाइबिलिटी है तो कैपिटल में ऐड कर दिया हम लोग। श्योर, लॉजिकल, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, पक्का आगे बढ़े। नेक्स्ट, सपोज आपको ट्रायल बैलेंस में, ट्रायल बैलेंस में आपको दिया हुआ है ड्रॉइंग्स एक लाख अस्सी हजार रुपया, डन। इसके ऊपर आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में लिख के दिया है interest on drawings at the rate five percent per annum. Interest on drawings business charge करता है प्रोप्राइटर से, मतलब ये बिजनेस का इनकम है। इनकम है तो पीएल के क्रेडिट में जाएगा बाई इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। एक लाख अस्सी का पांच परसेंट नौ हजार, एकदम परफेक्ट। ये जो नौ हजार है ये बिजनेस का क्या है? इनकम, और मिलना किससे? ओनर से, प्रोप्राइटर से। तो जब आप कैपिटल लिखेगा ना, कैपिटल में इसको माइनस कर देगा इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स, मतलब कैपिटल में इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऐड होता है और इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स माइनस होता है। लॉजिकल सेंस, आगे बढ़ सकते हैं। ऑनलाइन जो लोग करें, कुछ पूछना है आप लोगों को यहां तक?
भैया सिर्फ interest on interest on capital या ड्राइंग्स ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ हो।
गुड क्वेश्चन बोल रहे हैं अगर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ट्रायल के डेबिट में दिया हुआ है, केवल ट्रायल में दिया हुआ है। अभी हम क्या बोला, इंटरेस्ट कहां पर है? एडिशनल इंफॉर्मेशन में, एडजस्टमेंट में दिया हुआ है। बट बोल रहे हैं सपोज अगर आपको ट्रायल के अंदर ही, अच्छा ऑब्जर्वेशन है, इसको डिस्कस कर सकते हैं। बोल रहे हैं अगर सपोज ट्रायल में आपको दिया हुआ है ड्रॉइंग्स एक लाख अस्सी और ट्रायल में दिया हुआ है इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स अट्ठारह हजार रुपया, अभी क्वेश्चन आता है कहां पर जाएगा,
सिर्फ पीएल में जाएगा।
कहां का ड्रॉइंग्स बताओ कहां जाएगा? ड्रॉइंग्स तो भैया कैपिटल से माइनस होता है, हम लोगों को मालूम ही है, ड्रॉइंग्स तो कैपिटल से माइनस होता है। इंटरेस्ट ऑन ड्रॉइंग्स कहां जाएगा? पीएल के इनकम में, क्योंकि इट्स एन इनकम, ये इनकम कंपोनेंट है। समझना मेरा बात? अगर ट्रायल के अंदर दिया होगा तो कहां जाएगा? इनकम में, by interest on drawings. Make sense? आगे बढ़े श्योर, चलिए ठीक है प्राची, फास्ट हो रहा है कि ठीक है स्पीड? ठीक है, ओके। किसी को फास्ट लग रहा है क्या? ठीक है ना, क्योंकि अगर हम इससे बहुत स्लो जाएगा इसका मतलब आपको एडजस्टमेंट बैठ के सिखा रहे हैं, तो फिर साल भर क्या किया? एडजस्टमेंट तो सिखाया हुआ है सारा, और जितना हम एडजस्टमेंट बताया अभी तक ऐसा कोई भी एडजस्टमेंट है जो अपने क्लास में सम्स में नहीं किए। हंड्रेड परसेंट सारा का सारा एडजस्टमेंट क्लास में किया हुआ है कभी ना कभी, ठीक है। बस हम उसी को आपको फटाफट एक बार रिविजन करा रहे हैं ताकि अपने जब आप सम सॉल्व करें तो आप जनरली किसी एडजस्टमेंट में अटको नहीं, फिर अटकेगा तो देख लेंगे। नेक्स्ट, इंटरेस्ट ऑन लोन, ठीक है, इंटरेस्ट ऑन लोन। अच्छा अब आप मेरे को बताओ, अगर सपोज आपको दिया हुआ है ट्रायल बैलेंस, ट्रायल बैलेंस में आपको लोन दिया हुआ है दस लाख का, लोन फ्रॉम आईसीआईसीआई बैंक या कुछ भी लोन दे, अगर लोन आपको डेबिट में दिया हुआ है तो कहां जाएगा?
अच्छा।
लोन अगर डेबिट में दिया हुआ है मतलब वो लोन गिवन है, और गिवन है तो असेट में। बट अगर लोन आपको क्रेडिट में दिया हुआ है तो सिंपल आपका लाइबिलिटी, आपने लोन लेकर रखा है। ये क्लियर है? क्लियर? अब आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में लिख के दिया कि interest on loan will be charged at the rate of ten percent per annum, ठीक है। तो लोन के ऊपर जो इंटरेस्ट लगेगा वो कहां जाएगा? किसका डेबिट साइड में? पीएल का डेबिट साइड में। दस लाख के लोन पे दस टका इंटरेस्ट, एक लाख रुपए का इंटरेस्ट बन रहा है। इंटरेस्ट ऑन लोन बिजनेस के लिए क्या है? एक्सपेंस। एक्सपेंस है तो डेबिट में जाएगा टू इंटरेस्ट ऑन लोन दस, अ, एक लाख रुपया। ये क्लियर है? और ये कहां जाएगा? बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। अब लाइबिलिटी में आप इसको दो तरीके से लिख सकते हैं। बैलेंस शीट में एक तो आपका लोन रहेगा दस लाख का, तो या तो आप लोन ही में ऐड कर दो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट बोल के, या इसको अलग से लिख के दिखा दो लोन दस लाख आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट एक लाख।
आगे बढ़ सकते हैं कि रिपीट करना है कुछ भी? क्या चाहिए? अगर लोन डेबिट में, अगर लोन डेबिट में तो वो लोन आपका गिवन है, आपने लोन दे के रखा है और दे के रखा है तो केवल बैलेंस शीट के असेट में आएगा। अब उसका इंटरेस्ट क्या होगा आपका? इनकम, इनकम होगा तो क्रेडिट में जाएगा। एकदम एकदम हंड्रेड परसेंट सेम उल्टा ट्रीटमेंट।
भैया लेकिन अगर हम लोग इसको लोन के अमाउंट के साथ ऐड कर देंगे तो गलत हो जाएगा।
एक ही बात है, आप इसको लोन के संग ऐड करो तो भी ग्यारह लाख, और अगर दस लाख यहां लिखो, एक लाख यहां लिखो तो भी ग्यारह लाख।
लेकिन एक लाख का तो लोन नहीं है ना।
बैलेंस शीट क्या बता रहा है, आज के रेट में लाइबिलिटी कितने हैं, तो आज के रेट में मेरा टोटल लोन की तरफ लाइबिलिटी कितने हैं, दस लाख का प्रिंसिपल कंपोनेंट, एक लाख का इंटरेस्ट कंपोनेंट, टोटल ग्यारह लाख रुपया। एक ही बात है, आप चाहे अलग अलग लिखो, अगर आपका मन गवाही देता है तो अलग अलग लिखो, और अगर नहीं आत्मा कांप रहा है कि नहीं हमको, आपका मन है भाई, Accounts इतना फ्लेक्सिबल तो है ही। आगे बढ़ते हैं, प्लीज सुनेगा मेरा बात। अब सबसे इंटरेस्टिंग एडजस्टमेंट और आप लोगों का फेवरेट एडजस्टमेंट बैड डेट। अरे प्लीज सुनो, प्लीज सुनना मेरा बात ध्यान से। बैड डेट, ठीक है, इसको थोड़ा डिटेल में समझा रहे क्योंकि जनरली थोड़ा थोड़ा इसमें इशू हो सकता है। देखो सबसे पहला क्वेश्चन हम आपको पूछ रहे हैं, प्लीज बातचीत एकदम नहीं। अगर आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर, ट्रायल बैलेंस के अंदर अगर आपको बैड डेट दिया हुआ है दस हजार रुपया, तो आप उसको कहां दिखाएगा? पीएल के डेबिट में, बात खत्म, और कहीं जाएगा नहीं, श्योर, ठीक है। पहला केस डन। अगर आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर बैड डेट दिया हुआ है तो केवल आपके पीएल के डेबिट में जाएगा, ये क्लियर है सबको। अच्छा, इसके बाद एक स्टेप बढ़ते हैं। अगर आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में एक लाइन लिख के दिया further bad debt, further bad debt मतलब और बैड डेट, और कितना बैड डेट हुआ मान लो पांच हजार रुपए। फर्दर बैड डेट कहां जाता है? दो जगह पर, एक तो पीएल में क्योंकि खर्चा है, और एक बैलेंस शीट में डेटर से माइनस होता है। लॉजिकल। फर्दर बैड डेट को आप अपने पीएल के डेबिट में लिखेगा और अपने बैलेंस शीट के असेट में डेटर से माइनस करके दिखाएगा फर्दर बैड डेट बोल के। ये क्लियर है कि रिपीट करें? क्लियर एकदम, आगे बढ़ सकते हैं। अच्छा, अगर दोनों है, बैड डेट भी और फर्दर बैड डेट भी है तो, तो सबसे पहले आप अपने पीएल के डेबिट में लिखिएगा बैड डेट, कितना है बैड डेट? दस हजार, उसमें ऐड क्या कर देगा? फर्दर बैड डेट पांच हजार, टोटल बैड डेट पंद्रह हजार। लॉजिकल। डेटर से कितना माइनस होगा? पांच हजार। डेटर से हमेशा फर्दर बैड डेट ही माइनस होता है, या वो बैड डेट माइनस होता है जो आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया हुआ होता है।
अगर फर्दर बैड डेट ट्रायल बैलेंस के अंदर है तभी रिटर्न
अगर further bad debt trial balance के अंदर है तो भी वो केवल पीएल के डेबिट में ही जाएगा, नाम आप कुछ भी रख दो उसका एसेंस नहीं बदल जाएगा।
नहीं होगा। जो चीज ट्रायल के अंदर है मतलब उसका जर्नल हो चुका है। अब आप उसको बैड डेट बोलो या हिंदी में लिख दो रुपया डूब गया, रुपया मर गया, जो भी हो गया, नोमेनक्लेचर कुछ भी हो। आप सिंपल सा बात है, आप फैन बोल रहे हैं, हम इसको ऑफिस इक्विपमेंट बोल रहे हैं, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट बोल रहे हैं, दोनों में कोई अकाउंटिंग में तो फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। ये क्लियर आप लोगों को बैड डेट वाला? श्योर? अच्छा, अब एक स्टेप और आगे जाते हैं। ये क्लियर है सबको बैड डेट? इसको हम आपको यहां पर लिख के दिया बैड डेट का, इसको आप बाद में आराम से पढ़ लेना। बैड डेट को हम लोग कहां दिखाते हैं? एक तो पीएल के डेबिट साइड में और एक असेट में डेटर से माइनस करके, by way of deduction from debtor, ठीक है। बट अगर ट्रायल बैलेंस आप, अगर बैड डेट ट्रायल बैलेंस के अंदर अपीयर कर रहे हैं तो केवल पीएल में जाएगा, ठीक है। हो गया आप लोग का? बोले हम ये सब प्लीज मत करो, जब मैंने सामने से बैठ के करेगा ना तो इशू हो जाएगा मेरे को क्लास कराने में, ठीक है। आगे बढ़े, नेक्स्ट सुना। सपोज आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर में, ट्रायल बैलेंस के अंदर में लिख के दिया है डेटर एक लाख रुपया और आपको लिखकर दिया है प्रोविजन फॉर बैड डेट या provision for doubtful debt, whatever, ठीक है, पांच हजार। मेरा पहला क्वेश्चन है, हम लोग प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट क्यों बनाते हैं?
हम लोग को
डाउट है कि फ्यूचर में बैड डेट हो सकता है, तो फ्यूचर में बैड डेट हो तो हमको उसका खर्चा पिंच ना हो, इसीलिए हम आज ही अपने प्रॉफिट से पैसा को साइड में निकाल के रख दिया। ये सब तो क्लियर है, एकदम एस्टिमेट है, ठीक है। अब ये जो आपका अगर इतना सा इंफॉर्मेशन दिया हुआ और कुछ नहीं दिया आपको, इतना सा इंफॉर्मेशन है, अब आप इसको कहां दिखाएगा?
Trial balance
debtor,
asset में
डेटर बैलेंस शीट के असेट साइड में और पीएफडीडी,
PL debit,
PL में डेबिट में
PL debit, PL debit,
sure, हाँ
PL debit,
PL के क्रेडिट में
PL debit,
credit
bad debt नहीं है ना।
कुछ नहीं, केवल इतना सा ही दिया हुआ है।
वरना बस
अच्छा, हम आपको उल-, उल्टा तरीके से क्वेश्चन पूछ रहा हूं। अगर आपको ट्रायल में डेटर और प्रोविजन दिया हुआ है, सुना प्लीज मेरा क्वेश्चन ध्यान से, सुना प्लीज मेरा बात ध्यान से, डेटर और पीएफडीडी दोनों आपको ट्रायल के अंदर दिया हुआ है, डेटर आपके बैलेंस शीट में जाएगा, इसमें कोई डिस्प्यूट होना ही नहीं चाहिए, खाली डिस्प्यूट है पीएफडीडी में। आप मेरे को बताओ, पीएफडीडी अगर ट्रायल के अंदर दिख रहे, क्या उसका जर्नल एंट्री हुआ है? हाँ या ना? हाँ। आप मेरे को बताओ पीएफडीडी का जर्नल एंट्री क्या हुआ है? PL account debit to PFDD. दुनिया में हर प्रोविजन का एक ही एंट्री होता है, पीएल टू प्रोविजन। ये क्लियर है? मतलब ये एंट्री हो चुका है। जो डेबिट है ये इसका एक्सपेंस पोर्शन है, तो, तो ये कहां गया होगा? खर्चे में चला गया। और ये इसका कौन सा है? लाइबिलिटी पोर्शन। तो आप इसको कैसे पीएल के डेबिट में दिखाएगा?
आप मेरा बात समझ पा रहे हैं हम क्या बोल रहे हैं? ये कहां जाएगा? इसको आप अपने डेटर से माइनस करके दिखाएगा, दैट्स ऑल।
क्रेडिट को माइनस करके
सुनो, अगर आप, क्या ये प्रोविजन क्रिएट हुआ है कि कर रहे हो?
हुआ
हुआ है। अगर हुआ है तो प्रोविजन कहां से निकला? प्रॉफिट, प्रॉफिट से। प्रोविजन तो प्रॉफिट से निकलता है कि डेटर से निकलता है? तो प्रॉफिट से तो निकल चुका है, तो वापस क्यों डाल रहे हो पीएल के डेबिट में? मेक सेंस? हम वापस समझा रहे नहीं समझ में, प्लीज सुनना, बड़ा इंटरेस्टिंग सा चीज पूछ रहे हैं। अगर आपको, प्लीज सुनो, ये बातचीत नहीं, प्लीज रिक्वेस्ट कर रहे हैं। ट्रायल बैलेंस में अगर आपको डेटर लिख के दिया एक लाख और अगर आपको प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट या बैड डेट बोल दिया दस हजार, तो ये जो प्रोविजन है इसका जर्नल एंट्री हो चुका है, क्या बात इस बात से कन्विंस है? अगर जर्नल हो चुका है मतलब क्या आपको प्रोविजन क्रिएट करना है कि हो गया है? तो वापस से आप पीएल के डेबिट में क्यों लिख रहे हैं? पीएल के डेबिट में लिखना मतलब आप उसको अपना खर्चा मान रहे हैं, आप फिर से प्रॉफिट से पैसा निकाल रहे हैं। समझ में मेरा बात? तो सुनना प्लीज बड़े ध्यान से, अगर और कुछ इंफॉर्मेशन नहीं है तो आप इस इंफॉर्मेशन को कहां पर प्रोड्यूस करेगा? आप बनाएगा बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में आपने लिखा डेटर एक लाख, और क्योंकि प्रोविजन पहले से बना हुआ है तो आपका गुड डेटर कितना बचा? केवल नाइन्टी थाउजेंड। इससे आप दस हजार के प्रोविजन को माइनस करेगा and your debtor appears at rupees ninety thousand. This ninety thousand is your good debtor. Provision for नहीं, नहीं गुड डेट। बोलो, मेरा जो हम लॉजिक बोला लॉजिक से कन्विंस है तो क्लियर एकदम? आगे बढ़ते हैं, ये क्लियर है? अच्छा नेक्स्ट, अगर हम आपको एक डेटा दे, सपोज आपको ट्रायल बैलेंस दिया हुआ है, ट्रायल बैलेंस में आपको दिया हुआ है डेटर रुपीस एक लाख, ट्रायल बैलेंस के अंदर आपको दिया हुआ है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दस हजार, आपको यहां पर दिया हुआ है बैड डेट पांच हजार, जो नॉर्मली एग्जाम में एडजस्टमेंट पूछता है, सारा चीज को हम एक बार में आप कवर कर रहे हैं। पहला हम आपको बताया केवल बैड डेट होगा तो क्या होगा, फिर बताया फर्दर बैड डेट होगा तो क्या होगा, फिर बताया केवल प्रोविजन होगा तो क्या होगा। अब एक स्टेप अहेड, अच्छा चलो पहले मैं एक, एक स्टेप और पहले एक, फिर एक उसको आगे बढ़ जाएगा। एडिशनल इंफॉर्मेशन, ठीक है, आपको बोला maintain provision at the rate fifteen percent on debtor, ठीक है, डेटर पे कितना प्रोविजन चाहिए? पंद्रह परसेंट। अभी डेटर कितना? एक लाख का पंद्रह परसेंट कितना प्रोविजन में पैसा चाहिए? पंद्रह हजार। ऑलरेडी कितना है? दस, तो पीएल से कितना निकलेगा? पांच। ये क्लियर है? अब इस चीज को सॉल्व करने का अपने लोग एक फॉर्मेट याद दिया मोटा मोटी अपने को। पीएल में सबसे पहले क्या लिखते हैं? To bad debt. Bad debt है क्वेश्चन में? नहीं। उसमें क्या ऐड करते हैं? फर्दर बैड डेट है क्वेश्चन में? नहीं। उसमें ऐड क्या करते हैं? न्यू प्रोविजन। तो न्यू प्रोविजन कितना है?
जिनको नहीं क्लियर हो रहा प्लीज सुनना। जो आप कैलकुलेट करते हैं डेटर के ऊपर उसको क्या बोलते हैं? न्यू प्रोविजन। ये क्लियर है? तो न्यू प्रोविजन कितना? पंद्रह। तो क्या लिखेगा? To provision for doubtful debt bracket में न्यू कितना? पंद्रह। इसमें से माइनस क्या करते हैं? पीएफडीडी ओल्ड। ओल्ड कितना है? दस। पीएल में एक्चुअली कितना चला गया? पांच। और पांच ही जाना चाहिए था। हाँ, या तो आप दस को उधर लिखो, पंद्रह को इधर लिखो, एक ही बात है, आपका कॉल है। बट हम नॉर्मली स्कूल्स में किताबों में इसी तरीके से पढ़ाया जाता है, तो हम इसी तरीके से चल रहे हैं। ये क्लियर है? श्योर है वाला? अच्छा, इसके बाद जब आप इसका बैलेंस शीट बनाएगा तो बैलेंस शीट में आपने लिखा डेटर कितना है आपका? डेटर एक लाख। डेटर से हमेशा कौन सा प्रोविजन माइनस होता है? न्यू वाला। और न्यू कौन सा है? जो आपने कैलकुलेट करके निकाला है। तो डेटर से माइनस कर देंगे less provision for doubtful debt पंद्रह हजार। क्या मेरा बात यहां तक क्लियर है? दस हजार कहां से निकाले? सोचो आराम से, दस हजार कहां से निकाले? अच्छा, अब जो केशव हमको पता आपको पिछला वाला का अभी मन में है, हमको मालूम है, हम आपको अब इसमें कन्विंस करेगा। अगर ये जो पंद्रह है, सुना प्लीज मेरा बात, क्या हम इस पंद्रह को दो पार्ट में ब्रेक कर सकते हैं, दस और पांच? सोचा दस और पांच। अगर ये पांच अभी नहीं बनता तो भी तो दस माइनस होता, और दस कौन सा प्रोविजन है? तो पिछला क्वेश्चन में जब बोला ओल्ड प्रोविजन माइनस होगा तो क्यों नहीं कन्विंस हुआ आप लोग? लॉजिकल मेक सेंस। ये ओल्ड प्रोविजन है तो ओल्ड को माइनस किया डेटर से, यहां पे भी तो आप ओल्ड को माइनस ही किया डेटर से, दस माइनस किया, पांच अलग से माइनस किया। क्यों? क्योंकि डेट बैलेंस शीट कैसे बनता है? एज ऑन आज के डेट में मेरे पास डेटर कितना है? एक लाख, और आज के डेट में प्रोविजन कितना है? पंद्रह हजार। तो दोनों को माइनस करके दिखा दिया डेटर कितना है? एटी फाइव थाउजेंड। हाँ बोलो,
अगर पीएफडीडी के अंदर ट्रायल बैलेंस के अंदर है तो एक तो क्रेडिट साइड सिर्फ यही है, एक तो क्रेडिट साइड में जाएगा पीएफडी और बैलेंस शीट में भी क्रेडिट से माइनस करना, फिर तो नहीं करना।
ये तो फिर यही केस तो आप बोल रहे हैं वापस से, तो कहां जाएगा पीएल में? सिर्फ बैलेंस शीट में डेटर से माइनस हो जाएगा। पीएल में प्रोविजन जाएगा क्यों? प्रोविजन तो ऑलरेडी बन चुका है, बनाना थोड़ी ना है। जो प्रोविजन बनाना है वो केवल पीएल में जाएगा। यहां, यहां तक क्लियर है एक बार हम पहले एक एग्जांपल और बता रहे हैं, पहले उसको करो आप लोग, फिर वो डाउट होगा तो हम लेगा। हम एक और इंफॉर्मेशन बोले, इसको आप लोग सॉल्व करके बताना। ट्रायल बैलेंस में आपको दिया हुआ है, ये सब लोग सॉल्व करके बताओ। डेटर एक लाख, बैड डेट पांच हजार, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट पांच हजार, ठीक है, ये एडिशनल इंफॉर्मेशन है। फर्दर बैड डेट दो हजार, Maintain provision at the rate 20% on debtor. Maintain provision at the rate 20% on debtor. आपको बताना है पीएल के डेबिट में, हो सकता है आपको ऐसा एमसीक्यू में भी आ जाए, ये डेटा दे देगा और बोलेगा profit and loss account will be debited by, बताओ PL account will be debited by what amount. आप जो बोलेगा आंसर, क्या आपका क्या आंसर आ रहा है बोलो? 21,000, ठीक है, बात देखते हैं। एक आंसर अपने पास 21 है, बाकी देखते हैं किसका क्या। जो लोग ऑनलाइन कर रहे हैं आप लोग भी आंसर बता सकता है।
एक मिनट। Twenty one six
आपका आ रहा है 21,600, निशान 21,600। बाकी आप लोग भी बोल दो, थोड़ी ना आप लोग खाली एसी का हवा खाने आए हैं। आंसर बोलो बोलो बोलो। ऑनलाइन भी कुछ लोग आंसर बोल रहे हैं। इक्कीस छह सौ, बाईस हजार, एक और आंसर बाईस भी आया अपने पास, ठीक है, बाईस आ रहे हैं, ठीक है, बाईस छह सौ, बाईस छह सौ।
नहीं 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 सॉरी ट्वेंटी वन सिक्स।
आप तो जनता का पोल में जा रहे हैं, ऑडियंस पोल इक्कीस छह सौ में सैंतीस परसेंट, अपना भी मोहर लगाओ उसी में, ऐसा थोड़ी ना होता है। अच्छा देखो एक बार जिनको नहीं क्लियर है वाला, इसको हम थोड़ा आराम से बता रहे हैं, सुनना बड़े ध्यान से। क्या हार्दिक बोलो कि किसके ख्याल में खोया हुआ है, तो बोलो आंसर बोलो। ये भी हाँ, सब, सब इक्कीस छह सौ अपने सर, सब मरेगा अपने ही मरेंगे। क्यों? सुनो अब हम बताते हैं, अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है, इस अगर इतना सारा एडजस्टमेंट आपको मिलेगा तो अपने पीएल में इसको कैसे प्लॉट करते हैं, बड़ा सिंपल सा, एकदम सिंपल है। सबसे पहला आइटम आप क्या लिखते हैं, टू, ये बैड डेट कौन सा है, ओल्ड। ओल्ड मतलब जो ट्रायल बैलेंस के अंदर है, ठीक है। एक बार इसको हम लिख देते हैं, ये वो है जो आपके ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ है। इसमें हम लोग ऐड क्या करते हैं, फर्दर बैड डेट, जो आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में मिलेगा। इसको लिखा एडिशनल इंफॉर्मेशन में मिला, ठीक। खाली अभी हम पीएल बता रहे हैं, बैलेंस शीट बाद में बताएगा। इसी में हम लोग ऐड क्या करते हैं, provision for doubtful debt new. New मतलब कौन सा, जो आप कैलकुलेट करके अभी निकालेगा।
जो अभी क्रिएट,
डन। इससे आप माइनस क्या करेगा, पीएफडीडी ओल्ड। ओल्ड कौन सा, ओल्ड जो आपको अगेन ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ है।
जो दिया हुआ है।
इससे सिंपल तरीका इतने डेटा को समझने का हो ही नहीं सकते। ये लॉजिकल। अच्छा, अब सिमिलरली जब आप बैलेंस शीट बनाएगा, ये हम बैलेंस शीट भी बता रहे हैं, बैलेंस शीट में सबसे पहला आइटम डेटर का कौन सा अमाउंट प्लॉट करेगा, जो ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ, ऑब्वियस सा बात है। इसमें से माइनस क्या करेगा, फर्दर बैड डेट, इसमें से आप माइनस करेगा फर्दर बैड डेट, जो फिगर आएगा उस फिगर के ऊपर कैलकुलेट कौन सा होगा? प्रोविजन। और माइनस कौन सा होता है? पीएफडीडी न्यू वाला, जो माइनस करके निकाला उसको लिख दो। लॉजिकल। अब सुनना मेरा बात ध्यान से, एक एक करके। सबसे पहला बैड डेट कितना दिया हुआ है अपने को? बैड डेट कितना दिया हुआ है? ये वाला पांच, इसको हम लिख दिया पांच। फर्दर कितना दिया हुआ है? दो, इसको ऐड कर दिया दो। कैलकुलेशन करो ही मत अभी। अच्छा फर्दर और कहां जाएगा?
फर्दर उससे माइनस
अच्छा डेटर को भी लिख दे क्या बैलेंस शीट में? एक बार लिख देते हैं बैलेंस शीट को एक लाख, बैलेंस शीट में एक लाख। इससे फर्दर कितना माइनस हुआ? दो हजार। तो डेटर कितना? नाइनटी एट। ये क्लियर है? प्रोविजन कितना चाहिए? बीस परसेंट। किसका बीस परसेंट? नाइनटी एट थाउजेंड का बीस परसेंट, नाइनटी एट थाउजेंड का बीस परसेंट उन्नीस हजार छह सौ। जो कैलकुलेट करके निकाला वो कौन सा प्रोविजन? न्यू वाला। तो न्यू को यहां पे माइनस कर दिया उन्नीस छह सौ, लॉजिकल। और उन्नीस छह सौ को यहीं पर ऐड कर दिया, क्लियर? ठीक है। और ओल्ड प्रोविजन कितना है जो ट्रायल में दिया हुआ है? पांच, इसको माइनस कर दिया। अब जो भी आपका आंसर आएगा इक्कीस छह सौ आ रहा है सबका, ठीक है, इक्कीस छह सौ, समझ में? और डेटर से, डेटर में माइनस करके जो भी आंसर आएगा वो आ जाएगा। श्योर? क्यों कोई डाउट? पक्का? चलो तो वापस एक बार देखो, हम इसको पूरा चीज आपको लिख के दिया कि अगर इन केस एग्जाम के पहले आपको पढ़ना पड़े तो आप यहां से इलेवन को रिलेट कर सकते हैं। सुना प्लीज मेरा बात, प्रोविजन फॉर डाउटफुल जो नया वाला निकला, अगर आपको केवल नया वाला दे, एक ऐसा भी तो एडजस्टमेंट आ सकता है आपको ट्रायल, सुना प्लीज, ये भी इंटरेस्टिंग है। ट्रायल बैलेंस में डेटर दिया हुआ एक लाख का, ट्रायल बैलेंस में डेटर दिया हुआ एक लाख का, और कुछ नहीं बोला, सीधा आपको बोला एडिशनल इंफॉर्मेशन में कि पीएफडीडी क्रिएट करना है डेटर पे दस परसेंट। बोलो क्या करेंगे?
डेबिट साइड में प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट साइड में दस हजार करके आएगा और
ठीक है, एकदम परफेक्ट। अब आप ये मत बोलना कि पिछले में तो बोले थे डेटर से माइनस कर देंगे, वो कौन सा बोला था? ओल्ड वाला। ये तो क्रिएट कर रहे हो, हुआ है कि करना है? करना है, करना है तो कहां जाएगा? पीएल के डेबिट में, और डेटर से माइनस भी होगा, ऑब्वियस सा बात है।
और डेटर्स माइनस भी होगा।
ये समझ में? श्योर? अगर इसी इंफॉर्मेशन को हम इसी फॉर्मेट में अगर बाई चांस प्लॉट करें, कहां चला गया इसको हम लिखा भी इतना गंदा तरीके से है ना, खोजते पे भी नहीं मिलेगा। हाँ ये रहा। सपोज अगर हम यहीं पे प्लॉट करें, ठीक है, एवं हम सर रेड वाले इंफॉर्मेशन को हटा रहे हैं। आपके पास बैड डेट कितना है क्वेश्चन में? जीरो। फर्दर जीरो। डेटर कितना? एक लाख। फर्दर भी जीरो है, तो डेटर कितना बचा?
इसको हम इरेज करते हैं और यहां पर आपका लिखते हैं डेटर एक लाख, एक लाख पे प्रोविजन दस परसेंट दस हजार, वो नया बना, नया को माइनस किया और नया कहां जाता है, यहां पर ऐड भी होता है। ओल्ड कितना है, कुछ भी नहीं, तो पीएल के डेबिट में कितना चला गया, दस। मेक सेंस, लॉजिकल, यहां तक क्लियर है? तो जो आपका नया वाला प्रोविजन होगा उसका अल्टीमेटली फाइनल, एकदम फाइनल वर्डिक्ट कि आप प्रोविजन का ट्रीटमेंट कैसे करते हैं। अगर कोई प्रोविजन ट्रायल के अंदर दिया हुआ है वो कहां जाएगा, अपने फॉर्मेट में माइनस हो जाते हैं। क्लियर है? अपने जो फॉर्मेट कौन सा बना है अभी, ये वाला तो फॉर्मेट बना है पीएल वाला, पीएल में ओल्ड वाला क्या होगा, माइनस हो जाएगा, न्यू वाला ऐड हो जाएगा। और डेटर से कौन सा माइनस होता है, केवल नया वाला। ये क्लियर है? श्योर यहां तक? इस अमाउंट को हम लोग क्या बोलते हैं, गुड डेटर, इसको बोलते हैं गुड डेटर। ठीक है, यहां तक क्लियर है? यहां तक कुछ पूछना है तो पूछो, वरना फिर हम आगे बढ़ते हैं।
डेटर टेन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट रिकवर हो गया है, नहीं बैड डेट हुआ है और रेस्ट डेटर आर गुड।
अच्छा ठीक है, ये भी एक एडजस्टमेंट का डाउट है, देख लेते हैं एक बार इसको। सुना, अच्छा क्वेश्चन है, डाउट है किसी का, आप लोग को कुछ आ रहा है तो आप पूछ सकते हैं, हम वो बता देगा। देखो, अच्छा हम आपको एक उल्टा पहले क्वेश्चन पूछते हैं, आपके क्वेश्चन पे आता है बट हमको एक और क्वेश्चन याद आ गया। आपको बड़ा इंटरेस्टिंग है, आपको ट्रायल बैलेंस में डेटर दिया हुआ एक लाख का, ठीक है, आपको प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट दिया हुआ है दस हजार, ठीक है, आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में लिख के दिया है ऑल डेटर्स आर गुड। एक बार सोच लो, एक बार, एक मिनट, एक बार, एक बार, एक बार सबको सोच लो एक बार, एक बार देखते हैं सब क्या बोलते हैं। ऑल डेटर्स आर गुड, सारा डेटर्स अच्छा है। बताओ किसी के पास कोई जवाब है तो।
पीएल पे क्रेडिट साइड में दिखाई देगा पीएफडीडी और डेटर ऐसे ही दिखाई देगा।
पहला, ऑल डेटर्स आर गुड का मतलब जितना डेटर है पूरा पैसा दे देगा। अगर ये लाइन नहीं लिख के दिया होता तो हम जब बैलेंस शीट बनाता तो बैलेंस शीट में क्या करता, डेटर लिखता एक लाख का और ये प्रोविजन दस हजार का है, इसको माइनस करके लिख देता डेटर नब्बे हजार का। बट अब मैं वो क्या बोला, ऑल डेटर्स आर गुड मतलब कितना पैसा मिलेगा, पूरा एक लाख मिलेगा, तो इसको माइनस करने का जरूरत नहीं है, मतलब ये प्रोविजन का ही जरूरत नहीं है। प्रोविजन जब बनाते हैं तो पीएल के डेबिट में जाता है क्योंकि प्रॉफिट कम हो रहा है। जब प्रोविजन का जरूरत नहीं है तो पीएल के क्रेडिट में चला जाएगा, इनकम हो जाएगा ये आपका।
क्लियर है? प्रोविजन बनाते हैं तो पीएल के डेबिट में, और प्रोविजन का अगर जरूरत नहीं होगा तो पीएल के क्रेडिट में। सिंपल आप इसको लिख देगा by provision for doubtful debt, आपका बात खत्म। हम देखो कोशिश कर रहे हैं जितना पॉसिबल परमुटेशन कॉम्बिनेशन बन के आपको सारा समझा सके, ताकि जब अपने या तो आप आज घर पे क्वेश्चन सॉल्व करो तो आपको ये सब बेसिक बेसिक छोटे मोटे चीज में दिक्कत नहीं हो, या नेक्स्ट दिन जब अपने क्वेश्चन सॉल्व करें तो हमको हर में रुक रुक के नहीं बताना पड़े। ठीक है, कुछ इसलिए बोला कुछ पूछना है तो आप पूछ लो। ये लॉस रिवर्स हो गया बोल सकते हैं, प्रोविजन रिवर्स हो गया मतलब लॉस रिवर्स हो गया बोल सकते हैं। ये तो प्रोविजन तो बना हुआ है ना, अब मेरे को लग रहा है कि पैसा आ जाएगा तो प्रोविजन को खत्म कर दिया। ठीक, ये क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्लियर तो आओ next, provision for discount on debtor, provision for discount on debtor. अब प्रोविजन फॉर डिस्काउंट कौन से अमाउंट पे निकालते हैं पता है? गुड डेटर के ऊपर। मतलब आप पूरा अपना ट्रीटमेंट कर दिया, मतलब अगर सोचो क्वेश्चन बहुत एग्जॉस्टिव क्वेश्चन बना तो क्वेश्चन कैसा बनेगा? अच्छा पहले हम इसको समझाते हैं, फिर एक क्वेश्चन आप लोगों को देता है, अभी आप लोग करना। ये जो अमाउंट आपको निकला ना, बैलेंस शीट में पहले क्या लिया था? डेटर, उसमें से क्या माइनस किया? फर्दर बैड डेट, उसमें से क्या माइनस किया? जो डेटर बचा इसको क्या बोलते हैं? मतलब इतना पैसा मेरे को पक्का मिलने का उम्मीद है, बट इतना पैसा रिकवर करने के लिए मेरे को उनको पांच परसेंट का डिस्काउंट देना पड़ेगा। इसका मतलब यही होता है। अगर हम बोले डेटर एक लाख का है, क्या एक लाख मिलेगा? नहीं। बैड डेट हो गया बीस हजार का, मतलब एट्टी मिलने का उम्मीद है, लेकिन उसमें भी दस परसेंट पे डाउट है, तो सत्तर तो भैया पक्का मिलना ही है। सत्तर रिकवर करने के लिए मेरे को उनको पांच परसेंट का डिस्काउंट देना पड़ेगा। तो क्या ये पांच परसेंट का डिस्काउंट मेरा खर्चा है? तो कहां जाएगा? पीएल के डेबिट में। और इसी अमाउंट को हम लोग क्या करेंगे, लास्ट में डेटर से माइनस भी कर देंगे। समझ में हम क्या बोला? श्योर? एक सेकेंड। सबसे पहला ट्रायल बैलेंस के अंदर तो सेम ट्रीटमेंट जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट के लिए करते हैं, सेम। एक तो ये आपके पीएल के डेबिट में जाएगा और आप इसको अपने डेटर से माइनस कर देगा। क्लियर है सबको? श्योर? नहीं क्लियर है? चलो एक क्वेश्चन दे रहा है तनिषा, फटाफट सॉल्व करके बताओ। चलो लिखो डेटा, लिखो ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस में लिखो डेटर एक लाख का, एक सॉल्व करके बताओ जल्दी से। बैड डेट क्या चाहिए?
भैया
हाँ बोले,
बोल रहे हैं कि अ, इसका वापस लाइक यूट्यूब पे वीडियो आप डालेंगे क्या?
रुको अभी जो करा रहे पहले करो, अभी अभी से यूट्यूब पे डालेंगे, साक्षात लाइव करा रहे वो नहीं करना। चलो लिखो जल्दी से, प्रोविजन फॉर, रुको अभी रुको, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट पांच हजार, ठीक, आराम से प्लीज क्वेश्चन को करना। एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? Maintain provision at the rate twenty percent on debtor, ठीक। फिर आपको दिया हुआ है फर्दर बैड डेट, और प्लीज ये सबको को करना होगा, दो हजार। Third, create provision for discount at the rate ten percent on debtor with presentation. मेरे को आंसर चाहिए, पीएल में आप इसको कैसे प्रेजेंट करेगा और बैलेंस शीट में कैसे प्रेजेंट करेगा। आप लोग प्लीज सब लोग फटाफट ट्राई करो, हम पांच मिनट आप लोग के लिए वेट कर रहे हैं। प्लीज कोई आंसर प्रॉम्प्ट नहीं किया, आंसर आप लोग का आ भी जा रहे हैं तो फटाफट प्लीज ट्राई करो सब कोई।
ये ट्रायल बैलेंस प्रिपेयर करना है ना?
हाँ आप इस पूरे आइटम को अपने पीएल और बैलेंस शीट में कैसे दिखाएगा, क्वेश्चन ये है। हो रहा है प्राची, कृतिका कर रहे? क्लास ट्वेल्व में अगर हम किसी को दिखा ना कि कोई मोबाइल में कैलकुलेशन कर रहे हैं, तो मोबाइल तो नहीं फेंकेगा आपका, बट कुछ करेगा जरूर, ये पक्का बात है। प्लीज अपना कैलकुलेटर यूज करने का, एटलीस्ट आईएससी वालों तो हैबिट बनाओ कैलकुलेटर पे कैलकुलेशन करने का। फोन को प्लीज सच्ची छोड़ दो। इलेवन में बहुत सारे एग्जेम्पशन एंजॉय कर लिया आप लोग, ट्वेल्व आने वाला है बस, तो गेट प्रिपेयर्ड। हो गया सबका? कर रहे हैं कोई वेट करना है? एक मिनट वेट करे, ठीक है, करो करो करो, आराम से करो,
भैया हो गया।
दो मिनट रुको।
नहीं ऐसा तो एमसीक्यू में आता है।
देखो ये आपको या तो एमसीक्यू में पूछ लेगा या बड़ा क्वेश्चन में सारा डेटा एडजस्टमेंट के फॉर्म में आ जाएगा, कैसे भी आ सकता है। बड़े क्वेश्चन में आना तो पक्का है, एमसीक्यू में आएगा कि नहीं आएगा वो हम डाउटफुल है। हाँ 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 अभी अपने करेंगे इस पे, आप रुको ना एक सेकेंड, एक, एक मिनट रुको, एक मिनट, एक। सबका हो गया क्या? अच्छा क्या किया आप लोग? सबसे पहले क्या क्या डेटा प्लॉट किया? देखो एक बार, सबसे पहले डेटर कहाँ गया? डेटर गया आपके बैलेंस शीट में एक लाख रुपया, डन। इसके बाद जो बैड डेट आपको ट्रायल के अंदर दिया हुआ है वो पीएल के डेबिट में यहां पर चला गया पांच हजार। जो फर्दर बैड डेट है, ये जो ट्रायल के अंदर ये ओल्ड है कि न्यू है? ओल्ड, ओल्ड है तो आपका पांच हजार यहां से माइनस हो गया, ये तो सबका हो गया। अच्छा इसके बाद फर्दर बैड डेट दो हजार, तो फर्दर बैड डेट यहां पर ऐड हो गया और यहां से माइनस हो गया, तो आपका डेटर कितना दिख रहा है यहां पर? नाइनटी एट थाउजेंड, कोई दिक्कत ही नहीं है। नाइनटी एट थाउजेंड पे आपको प्रोविजन कितना मेंटेन करना है? तो नाइनटी एट थाउजेंड का बीस परसेंट कितना? उन्नीस छह सौ। और ये कौन सा प्रोविजन बनेगा? न्यू वाला, तो न्यू को यहां पे माइनस करते हैं, पीएफडीडी न्यू कितना? उन्नीस हजार छह सौ, लॉजिकल। और उन्नीस छह सौ को हम लोग यहां पर भी ऐड कर देंगे, हो गया। इसको एडजस्ट करके कितना आ रहा है? पांच, सबका आ रहा है इक्कीस छह सौ। इसको सॉल्व करके आ रहा है इक्कीस हजार छह सौ। और डेटर कितना आ रहा है आपका? Seven eight four double zero. Seven eight four double zero को हम क्या बोल सकते हैं? Good debtor. अब ऐसा लिख मत देना बैलेंस शीट में गुड डेटर, ये खाली अपने समझने के लिए। अब इसी के ऊपर प्रोविजन कितना क्रिएट करना है? प्रोविजन फॉर डिस्काउंट, तो माइनस किया प्रोविजन फॉर डिस्काउंट सेवन एट फोर जीरो, और ये सेवन एट फोर जीरो कहां दिखाएगा? पीएल में, to provision for discount seven eight four zero कर सकते हैं, बट बेटर थे इसको हम लोग अलग ही दिखाते हैं। I think आपको क्लियर हो चुका है, यही बातचीत नहीं। बोलो डिस्काउंट दोनों को ऐसे माइनस कर देगा डेटर से, बस। सेम जो आप प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट का ट्रीटमेंट करते हैं वही प्रोविजन फॉर डिस्काउंट का ट्रीटमेंट है। बस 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 बस। चलिए आगे बढ़े। श्योर, जो मेन मेहनत वाला था जिससे आप एग्जॉस्ट हो गए, खत्म हो चुके हैं। अब जो बचा वो सारा हल्का हल्का लाइट लाइट है अभी भी, लेकिन बारह एडजस्टमेंट ही कवर हुए, पैंतीस है एडजस्टमेंट, ठीक है। हम पूरा नहीं करेगा, सारा नहीं करेंगे, पंद्रह तक तो डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है, वरना आप लोग फिर एकदम एग्जॉस्ट हो जाएगा। एक क्लास अपने कल रखेंगे, होपफुली टाइम इज पांच बजे, कल शाम को पांच बजे। हम कल पांच बजे फ्री है, हम पांच बजे फ्री है। हम, हम ए-, हम एक, अ, वो डाल देगा ग्रुप में पोल जिसमें मैक्सिमम टाइम पे लोग अवेलेबल होगा, उस पर अपने क्लास करेंगे। हाँ चलो अब शायद बाद में वो सब बात करेंगे। देखो, अ, नेक्स्ट आपका आइटम है अबनॉर्मल लॉस। अगेन बहुत ही कॉमन पूछा जाने वाला एडजस्टमेंट इज अबनॉर्मल लॉस। सुनेगा प्लीज मेरा बात ध्यान से। अबनॉर्मल लॉस क्या क्या केस बन सकता है। अच्छा, इसका नाम आपको जर्नल एंट्री भी कराएगा, अभी याद रखना। अगर हम आज बाई चांस भूल जाए तो ये सारे का जर्नल एंट्री भी करना होगा, एग्जाम में पूछता है, एनुअल एग्जाम में। सब करेंगे, सबका सब बहुत लोगों के लिए बहुत भारी हो गया, आपको लग रहा है, कुछ लोग बोल रहे हैं बस अब छोड़ दो। अच्छा सुनना, अब नॉर्मल लॉस, ऐ सुनो, अगर आपको abnormal loss by fire trial balance के अंदर दिया हुआ है तो आप क्या करेगा,
जस्ट पीएल का टू में
जस्ट पीएल के डेबिट में लिख देगा। वापस बोल रहे हैं, अगर आपको abnormal loss by fire PL के डेबिट में दिया हुआ है तो, अ, सॉरी ट्रायल में दिया हुआ है तो पीएल के डेबिट में डालो, खत्म करो। अच्छा, अब अगर हम आपको बोल रहे हैं सपोज आपको एडिशनल इंफॉर्मेशन में लिख के दिया, क्या लिख के दिया है आपको, लिख के दिया loss by fire is rupees ten thousand. और क्या loss by fire, goods lost by fire rupees ten thousand.
Purchase
इसको सबसे पहले क्या करेंगे, अपने परचेज से माइनस करेंगे और पीएल के डेबिट में लॉस बोल के दिखा देंगे।
परचेज से माइनस
लॉजिकल, क्योंकि गुड्स गया तो परचेज से माइनस और लॉस है तो पीएल के डेबिट में, ठीक है। अगर आपको बोला गुड्स लॉस बाय फायर दस हजार, insurance company admitted claim of rupees four thousand, goods lost हुआ दस हजार का, इंश्योरेंस कंपनी ने एडमिट किया है चार हजार, तो सबसे पहला परचेज से माइनस करेंगे कितना, दस हजार, क्योंकि गुड्स तो पूरा दस का गया। पीएल के डेबिट में लॉस कितना, छह हजार, क्योंकि दस का नुकसान छह तो इंश्योरेंस से आना ही है, चार आना ही है, मतलब छह का लॉस। और बैलेंस शीट में इंश्योरेंस क्लेम रिसीवेबल बोल के असेट चार हजार।
इसका तीन एडजस्टमेंट नहीं, इसका जर्नल एंट्री वैसा है कि तीन जगह पर जाते हैं। ये क्लियर आप लोगों को पहले? श्योर? इसका जर्नल का एक जर्नल का क्लास में जैसे ये बैड डेट वाला जर्नल एंट्री कराना है, इसका जर्नल कराना है, तो जर्नल का अपने एक स्पेसिफिक इसको खत्म कर लेंगे। बट आई थिंक इसका Final Accounts वाला इंप्लीकेशन समझ गए आप लोग। वापस से मैं बोल रहे हैं, अगर दस हजार का गुड्स जला तो परचेज से माइनस किया दस हजार, ठीक। जितने का इंश्योरेंस क्लेम मिला या मिलने वाला है वो आपका क्या हो गया, असेट, और जितना क्लेम नहीं मिला वो आपका लॉस। क्लियर?
जो क्लेम नहीं मिला वो अभी अपने एसेट में दिखा रहे हो, जब क्लेम मिल गया था।
जब क्लेम मिल जाएगा तो उसको कैश में दिखा देंगे, वो असेट खत्म हो जाएगा, बैंक में ऐड हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलिए नेक्स्ट। बड़ा सिंपल सा तीन एडजस्टमेंट है जिसका सेम, ये दोनों का सेम ट्रीटमेंट होता है। क्या बोला? Charity and free sample. Charity किस चीज का? गुड्स का। फ्री सैंपल भी किसका? गुड्स का। तो दोनों ही अमाउंट आपके सबसे पहले तो परचेज से माइनस होगा, और क्योंकि दोनों खर्चा है दोनों आपके पीएल के डेबिट में चला जाएगा। चैरिटी बोल के, फ्री सैंपल या एडवर्टीजमेंट बोल के कुछ भी आप लिख सकते हैं। ये दोनों क्लियर, एकदम सिंपल सा बात है। आगे बढ़े, next, drawings of goods, purchase से माइनस, और क्योंकि ड्राइंग्स है तो कैपिटल से माइनस कर देगा ड्राइंग्स बोल के। ये तीन क्लियर है, ये तो सिंपल सिंपल था, इसे जल्दी जल्दी करा दिया, बोलेगा तो वापस समझा देगा। क्लियर एकदम? Charity, free sample, drawings of goods. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक है आपका इंप्लाइड इंटरेस्ट या फिर हिडन एडजस्टमेंट, जिसको आप लोग हिडन एडजस्टमेंट बोलते हैं, उसका एक्चुअल प्रॉपर नाम होता है इंप्लाइड इंटरेस्ट। सुना प्लीज मेरा बात ध्यान से, देखो आपको दिया हुआ है ट्रायल बैलेंस।
सर एक क्वेश्चन है।
हाँ बोलो, हाँ बोलो,
सर अगर वो चैरिटी और फ्री सैंपल आपका ट्रायल बैलेंस के बाहर एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया होगा तो हम लोग को तब परचेज
हाँ करेक्ट। अच्छा एक और क्वेश्चन, सुनो ना, बोल रहा है अगर, अगर चैरिटी मेरे को ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया है तो क्या करेगा? सिर्फ पीएल के डेबिट में। अगर फ्री सैंपल ट्रायल के अंदर दिया हुआ है तो सिर्फ पीएल में। बट अगर जो अपने अभी ट्रीटमेंट बात की है परचेज से माइनस और पीएल में, वो कब करेगा? जब वो एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया हो। ठीक है, आई थिंक आपका डाउट क्लियर हो गया होगा, हो ही गया होगा। चलो <laughs> हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखो नेक्स्ट, आ, क्या बोला था हम भूल गया। अच्छा, implied interest, trial balance. Suppose आपको ट्रायल बैलेंस में लिख के दिया है ten percent loan from ICICI bank, ठीक है, अमाउंट रुपीज टेन लैक्स, और कुछ नहीं बोला है, और कुछ नहीं बोला है। ये टेन, ये दस लाख रुपया कहां जाएगा?
ये तो
बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। ये सब हमको ये सब पूछना मतलब आप लोगों को इंसल्ट करना है, बट फिर भी ये आएगा लाइबिलिटी में, ठीक है। अभी 10% को हम लोग बोलते हैं इंप्लाइड एडजस्टमेंट, मतलब क्वेश्चन चलाकर बोलेगा नहीं, बट इसको आपको ट्रीट करना पड़ेगा। ये हम बोला है पहले भी, जब भी, भी किसी चीज में आपको परसेंटेज मिलेगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंप्लाइड, मतलब हिडन एडजस्टमेंट। वो बोलेगा नहीं बट फिर भी करना होगा। अच्छा, ये 10% क्या, क्या मतलब है? लोन पे लगने वाला इंटरेस्ट। तो 10 लाख के लोन पे 10 टका इंटरेस्ट कितना हो गया? इंटरेस्ट 1 लाख। ये 1 लाख कहां जाएगा? क्योंकि खर्चा है पीएल के डेबिट में, और क्योंकि आपने दिया नहीं है तो बैलेंस शीट के लाइबिलिटी साइड में। Same outstanding interest on loan जो बताया था वही वाला ट्रीटमेंट है। क्लियर है मेरा बात? श्योर? अच्छा, अब हाँ वो क्या बोला, अगर एग्जामिनर को आपको एग्जाम में कंफ्यूज करना हो तो किस हद तक कर सकते हैं? लिखा हुआ लोन नहीं, नहीं वो तो डेट तो आप पकड़ ही लेगा, वो तो नहीं, हम डेट वाला भी कराएगा, लेकिन उसके पहले एक और कराते हैं। सपोज आपको दिया हुआ है फर्नीचर, या आपको मान लो दिया हुआ लैंड, लैंड ही पकड़ो। लैंड आपको कितना दिया हुआ है बैलेंस शीट में? 15 लाख रुपए का। तो हटाते हैं एक बार। लैंड कितना दिया हुआ है बैलेंस शीट में? 15 लाख रुपए का। और लोन के नीचे आपको लिख के दिया है the loan was obtained by giving land as security. The loan was taken by giving land as security. Loan लेने के लिए असेट गिरवी रखना पड़ता है, इसको अपने बोलते हैं मॉर्गेज, प्लेज, ये सब आइटम, कोलैटरल। तो इसका क्या करेगा?
हम लोग तो स्टिल ओनर होगा है जब तक हम लोग लोन चुका नहीं लेते
तो अपने
क्वेश्चन दो है मेरा, क्वेश्चन सुना, क्वेश्चन समझा हम क्या बोला? लोन आपको दिया हुआ है 10 लाख का, लैंड आपके पास है 15 लाख का, लोन के नीचे लिख के दिया है कि इस लोन को हमने लिया है लैंड को गिरवी रख के। बोलो क्या होगा?
अगर हम लोग नहीं रीपे किया।
हम लोग इसको वैसे ही एसेट में छोड़
कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि असेट तो अभी भी आप ही का ही है, उसका मालिक तो आप ही है, वो लैंड अभी भी उस पे डॉक्यूमेंट में आप ही का नाम लिखा हुआ है। बैंक के पास वो कब जाएगा? जब आप लोन का डिफॉल्ट करेगा तो। तो सिंपल आप इस 10 लाख को क्या लिखेगा? बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, और इस लैंड को असेट में। मेक सेंस? आगे बढ़े, चलिए बस हम समझ आप थक चुके हैं, बट फिर भी। 18 डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, सुनेगा प्लीज मेरा बात ध्यान से। डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मत बोलना डेफर्ड का स्पेलिंग रॉन्ग है, हम फटाफट में लिख दिया, हमको आता है। डेफर्ड, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। सुनेगा प्लीज मेरा बात ध्यान से। सपोज आपको बोला advertisement expense is rupees ten lakhs और कुछ नहीं बोला, कहां जाएगा ये एडवर्टीजमेंट एक्सपेंस? ये ट्रायल में दिया, ट्रायल में दिया हुआ है, ट्रायल में दिया हुआ है, पीएल के डेबिट में, लॉजिकल।
पीएल का डेबिट
अब आपको नीचे लिखा additional information, the above expense, the above expense is to be written off in five years.
तो
बस खत्म, बस इतना ही बोला है। दस लाख बाई पांच, दो लाख, वो कहां जाएगा?
तो वो एक्सपेंस में जाएगा, बाकी का एसेट एसेट में जाएगा।
वो एक्सपेंस में जाएगा। बस, तो इतना डर के क्यों बोल रहे हैं? ठीक ही बोल रहे हैं, ऐसे लगा कोई सजा सुना देगा गलत, खुल के बोलो भाई। Advertisement expense is rupees ten lakhs, बोला इसको राइट ऑफ करना है पांच साल में, मतलब इसको खर्चा मानना है पांच सालों में। तो अगर आप इसको पांच से डिवाइड करेगा तो हर साल का खर्चा, तो पीएल के डेबिट में इस साल कितना आएगा? दो लाख, और बचा हुआ जो आठ लाख है, दस में से दो गया तो बचा आठ, आठ को आप दिखाएगा अपने बैलेंस शीट में असेट बोल के, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस या advertisement expense rupees eight lakhs.
और ये के डेबिट में भी वही लिखा है एडवर्टाइजमेंट।
PL के डेबिट में to advertisement expense written off दो लाख रुपए। लॉजिकल। राइट ऑफ का मतलब होता है इस आइटम को आप अपना खर्चा मान के पीएल में डाल दो। जैसे आपको बोलता है write off bad debt, write off का मतलब, राइट ऑफ का मतलब, राइट ऑफ का मतलब होता है आपने बैड डेट तो लिखा ही, टू क्या लिखता है टू, तो डेटर को कम किया ना, इसको बोलते हैं राइट ऑफ, मतलब डेटर को भी गिरा दो। राइट ऑफ मतलब इसको पांच बार में गिरा के खत्म कर दो, पांच मिनट, पांच मिनट, पांच। ये समझ में आया? श्योर? आगे बढ़े, नेक्स्ट, बस एक लास्ट पक्का। अरे सुनो, फिर आप लोग वही कर रहे हैं।
बस खत्म।
कंट-, ठीक है, ठीक है, दो मिनट, ऐसे इस तरीके से हाइपर होगा तो नहीं होगा। हम, अरे भाई हम बहुत मेहनत करके आप लोग के लिए सब लिखा है, तो आप लोग थोड़ा ऐसे रेस्पेक्ट करो, गिव ड्यू रेस्पेक्ट भाई, बहुत एफर्ट लगा है। ए फोन मत करो भाई ऐसे।
ये नॉलेज
सोचो, सोचो ये कितना अगर वो होता जब हम आपको बोलता कि आओ बैठो, तीन कॉलम बनाओ, हम एक एक बोल रहे हैं और आप लिखो। सोचो हम लिखता ही नहीं कोई, केशव जैसा लोग, कुछ लोग लिखता ना, कुछ लोग लिखता, अब वो लिखने में कितना टाइम जाता आपका। तो बेटर हम क्या कहते हैं, कितना आप सोचो इतना एडजस्टमेंट पे अगर आप सम करेगा तो घर पे आपको कितना सम करना पड़ेगा, कम से कम दस सम करेगा ना, दस से ज्यादा, तो आपका ये सारा एडजस्टमेंट कवर होगा। और वो हम आपको कितना, एक घंटा ग्यारह मिनट का अपना नेट रिकॉर्डिंग हुआ है अभी तक। उतना देर में अपने करीब करीब उन्नीस एडजस्टमेंट कर लिए। आप एक घंटा अगर लेके सम सॉल्व करेगा, आप दस सम नहीं कर पाएगा, आपका कितना भी स्पीड हो। एक सम करने में पंद्रह सत्रह मिनट तो मिनिमम जाते हैं, पंद्रह मिनट तो मिनिमम जाते हैं। तो कितना आप क्वेश्चन कर लेता है एक घंटा में? चार, पांच, आप सुपर स्मार्ट है तो पांच, बहुत सुपर स्मार्ट है छह, नहीं कर पाएगा छह सम। तो पांच सम अगर आप करेगा तो आपका इतना एडजस्टमेंट करो था जो हम आपको, तो मैं सबसे डील बार्टर ठीक ही हुआ है। अरे चलो ठीक है, बस देखो आज जिनको जाना है वो लोग जा सकते, हम सच्ची जिनको अगर लग रहा है बहुत एग्जॉस्ट हो गया जाना है वो लोग जा सकते, एक दो जन कुछ भी रुकेगा तो हम कराएगा, ठीक है। देखो कंटिंजेंट लायबिलिटी, कंटिंजेंट लायबिलिटी मतलब हो गया एग्जांपल पेंडिंग कोर्ट केस। क्या करते हैं कंटिंजेंट लायबिलिटी को? कुछ नहीं करते, सिर्फ जहां आप अपना ट्रेडिंग बनाया, पीएल बनाया, बैलेंस शीट बनाया, उसके नीचे नोट लिख के बता देगा। जैसे आपको क्वेश्चन मिला कंटिंजेंट लायबिलिटी या फिर अपना एक पेंडिंग कोर्ट केस चल रहा है दो लाख रुपए का, तो नीचे में लिख देगा दी कंपनी या फिर the organisation is witnessing a pending litigation. आपको क्वेश्चन में दे देगा कि मान लो अपना हाईकोर्ट में केस चल रहा है और अपने को बीस लाख रुपए का डिस्प्यूट है, तो नीचे आप इसको नोट में इंग्लिश में लिख के बता देना। बराबर समझ में? इसको आप फुटनोट, फुटनोट मतलब जहां बैलेंस शीट खत्म होगा उसके नीचे, जैसे यह बैलेंस शीट बनाया, ये खत्म हुआ, इसके नीचे लिखेगा नोट और नोट में इंग्लिश में लिख के बता देगा। ट्रीटमेंट क्यों नहीं करेगा? क्योंकि अभी तक आपका लायबिलिटी बना नहीं है, ये देना पड़ेगा कि नहीं वो डिपेंड करता है कोर्ट केस आप जीतेगा कि हारेगा, ठीक है। लास्ट, आज का लास्ट एडजस्टमेंट मैनेजेरियल कमीशन, बस खत्म, इसके बाद अपने आगे नहीं करेंगे, आगे नेक्स्ट क्लास में। बट एक बात प्लीज सुने ना, मैनेजरियल कमीशन देखो सुनो हम क्या बोल रहे हैं, जिनको आता है वेरी गुड, जिनको नहीं आता है प्लीज सुनो। देखो सपोज ये आपको दिया हुआ है पीएल, ठीक है, पीएल में आपको क्रेडिट में बहुत सारा आइटम इनकम का दिया हुआ है। सपोज इनकम का आइटम को मिलाकर आ रहा है पांच लाख, बहुत सारा आइटम है, और यहां पर आपको दिया हुआ है एक्सपेंस का आइटम तीन लाख का, तो आपका नेट प्रॉफिट कितना निकला? दो लाख का। सबसे पहले आपको बोला मैनेजर को कमीशन मिलेगा, the manager is entitled to a commission of five percent on the net profit. Simple इतना बोला, मैनेजर को नेट प्रॉफिट के ऊपर पांच परसेंट का कमीशन मिलेगा, तो कमीशन का अमाउंट कितना बना? दस हजार। ये कमीशन आपको उसको देना है, तो ये आपके लिए क्या है? एक्सपेंस। पहले तो एक्सपेंस है तो पीएल में जाएगा, क्या लिखेगा? मैनेजर कमीशन कितना? दस हजार। क्या पे दे दिया है? देना है, तो कहां जाएगा? लाइबिलिटी में। ये क्लियर है? अच्छा एक सेकेंड, सब आ रहा है, थोड़ा पेशेंस रखिएगा तो सब बताएगा, रुको। ये पहले क्लियर है। अगर हम इसमें लाइन ऐड कर दे, manager is entitled to a commission of five percent on the net profit before charging such commission.
सेम रहेगा। बिफोर चार्जिंग या नॉर्मल कमीशन का मतलब एक ही होता है। सिंपल, इसका मतलब नेट प्रॉफिट लो, उस पर कमीशन का परसेंटेज लगा दो, वो क्या बनेगा आपका, एक तो एक्सपेंस और दूसरा लाइबिलिटी। यहां तक एकदम क्लियर है? श्योर? अगर हम यहां पर आपको एक वर्ड ऐड कर दे, 5% of the net profit before की जगह अगर हम लिख दे आफ्टर चार्जिंग सच कमीशन, तो क्या करेगा? Net profit into commission divided by 100 plus commission. Net profit कितना है? 2 लाख, कमीशन 5 डिवाइडेड बाय 100 प्लस 5। इन शॉर्ट 2 लाख इंटू 5 बाई 105। ये कब करेगा?
आफ्टर चार्जिंग।
अगर आफ्टर चार्जिंग वर्ड मिलेगा तो। अगर बिफोर मिलेगा तो 2 lakh into 5 by 100, simple 5%, और आफ्टर बोलते इंटू 5 बाई 105। अगर कमीशन का परसेंटेज 10 होता तो 2 लाख इंटू 10 बाई 110। और ट्रीटमेंट क्या है इसका? सेम, पीएल के डेबिट में और बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में।
फिर लेकिन नेट प्रॉफिट चेंज हो जाएगा ना
अगर बैलेंस शीट के अंदर बैलेंस शीट
हाँ, नेट प्रॉफिट चेंज हो जाएगा, ऑब्वियस सा बात है। इसके बाद आप वापस से नेट प्रॉफिट निकालेगा एक लाख नब्बे डेबिट में।
माइनस कर देना।
अच्छा सुनो एक बात सुनो, ए, दो मिनट रुको, सुनो सुनो सुनो। अपने अभी 20 तक एडजस्टमेंट किया है, हम ये पीडीएफ आप लोगों को शेयर कर रहे हैं। इस पीडीएफ के बाद एक और पीडीएफ है, उसमें करीब करीब आपको जितना एडजस्टमेंट आपने आज डिस्कस किए उसी के ऊपर 3 क्वेश्चन है, वो ट्राई कर लेना आप लोग, ठीक है। और बाकी ट्राई करो अपने अपने टेक्स्ट बुक से, जो बुक आप फॉलो करते हो उससे क्वेश्चन को सॉल्व करो। हाँ चलिए, थैंक यू।
वर्क्स मैनेजर बोल दिया अभी तो पहले किसका निकाला था?
किसी का भी निकाल दो। हाँ हाँ।
ज़ीरो।